मोधी सरकार में मंत्राले का बंटवारा हो गया और 71 मंत्रियों ने अपने दफ्तर जाकर जिम्मेदारी संभाल ली यहाँ पर मोधी के मंत्री 100 दिन के तार्गेट पर लगे हुए हैं और विपक्ष किसी और तार्गेट पर है क्योंकि मंत्राले का बंटवारा विपक्ष को प मोधी थ्री पॉइंटों का अधिकारिक तोर पर काम काज शुरू हो चुका है कल देर शाम मंत्रालियों का बटवारा हुआ और आज 71 मंत्रियों ने अपने अपने दफ्तर जाकर जिल्वेदारी ले लिए यहां सरकार अपने काम पर लगी और वहां विपक्ष अपने काम पर मंत्रालिय का बटवारा विपक्ष को पसंद नहीं आया उन्हें बीजेपी के घटक दलों की अचानक चिंता सताने लगी और इसलिए हमलों और तंज का दोर तेज हो गया जो बिहार के वज़े से आप प्रधान मंत्री बने और मंत्राले जब बिहार के लोगों को दिया गया तो कहीं ना कहीं से जुन-जुनना जो है थमाया गया ना निचिश कुमार जीक को बड़ा मंत्राले मिला है उनके पार्टी को और ना चंद्रा बाबू को बड़ा मंत्राले को रेल्वे मांगते थे लोग सवा का स्पिकर मांग रहे थे कोई बोल रहा है अब फिनांस मिनिस्ट्री मांग रहे है क्या मिला गया देखिए ना आप दरसल नतीजे आने के बाद से ही मन चाहे विभाग के लिए जेडियू और टीडिपी बीजेपी पर दबाव बना रही थी दोनों ही पार्टियां एहम मंत्राले चाहती थी लेकिन ऐसा नहीं हुआ किंग मेकर बनकर उभरे इन पार्टियों को मुह मांगे मंत्राले न देकर पीजेपी ने विपक्ष को एक तरह से ये संदेश दे दिया है कि उसके लिए गठ बंदन जरूरी खले ही रहे मजबूरी नहीं लेकिन जो मंत्राले सहयोग्यों को मिले हैं उसे भी कमतर नहीं आका जा सकता जेडियू को पंचायती राज और पशुपालन मंत्राले के साथ गिरशी और किसान कल्यान राज्ये मंत्राले मिला टीडीपी को नागरिक उडियन मंत्राले के साथ ग्रामिन विकास और संचार मंत्राले मिला लजेपी को फूर्ट प्रोसेसिंग मंत्राले मिला हम यानि जीतन राम माजी को MSME की जिम्मेदारी मिली RLD से जैन्त को कौशल विकास और शिक्षा राज्य मंत्री बनाया गया अपना दल S को दो विभागों में राज्य मंत्री का जिम्मा मिला यानि बीजेपी ने अपने सहयोगी दलों का पूरा सम्मान किया लेकिन विपक्ष इसे जुन-जुना बता रहा है जो लोग के बाते करते हैं वो कहीं ना कहीं अपने दिल को तसली देने की सोच रखते हैं ऐसे में NDA गड़बंदन के तमाम सहयोगीों को जो भी जिम्मेदारी दी गए है मुझे लगता है उसको पूरी इमानदारी से निभा कर अपने विभाग की उपलब्दियां जब जनता के सामने हम लोगों के द्वारा रखी जाएंगे तो जो इस उमीद के साथ तंज कसने का प्रयास कर रहे हैं उनको अपने आप जवाब मिलेगा नजिन भाई मोडी जी के प्रतिया भार व्यक्त करते हैं और जहां तक चार्ज लेना और विभाग का मामला है हमारा कंसेप्ट बहुत बच्वन से रहा है कि काम कोई छोटा नहीं होता है वर्कीज वर्शिप काम ही पुजा होती है और जब विभाग मिला कल लिफाफ हमने खोला तो माइक्रो और स्मॉल और मेडियम इनलेस्टीज के बारे में देखा तो मन में बात खुश हुई कि यहां ठीक है विभाग है अच्छा है देखेंगे लेकिन विपक्ष शायद कुछ और संभावनों पर काम कर रहा है क्योंकि हैरानी इस बात की है जब बीजेपी को अकेले 240 सीटे आई तब भी सवाल उठे और सहयोग्यों के सहारे सरकार चलाने की बात हुई और अब जब बीजेपी ने कड़वंदन साथ्यों की भागीदारी की हिस्तेदारी बाती तब भी सवाल हो रहे है यूरो रिपोर्ट यूजेटी अमीठी और राइबरेली के साथ यूपी में बदले हाथ के हालात से राहूल गांधी और प्रियंका गांधी काफी जोश में है जोश इसलिए क्योंकि अमीठी में कॉंग्रिस की वापसी और राइबरेली में राहूल गांधी ने सोनिय गांधी की प्रतिष्ठा बर करा रखी ऐसे में चुनाव परिणाम के बाद भाई वेहन का पहला राइबरेली का दौरा काफी चर्चा में है और चर्चा इस बात की भी उने लगी जब राहूल गांधी ने कहा प्रियंका अगर चुनाव लड़ती तो मोदी हार जाते उत्तर प्रदेश में जब हाथ के हालाद बदले विछडे कॉंग्रेसी जब साथ आए तो चुनाव परियंका जोश राहूल और प्रियंका के चेहरे पर छलखने लगा कि यहां से अवद से पूरी यूपी में और पूरे देश भर में ये संदेश आप लोगों ने भेजा कि हमें एक समर्पित एक सची एक साफ राजनीती चाहिए अपने देश में पूरा देश आपकी तरफ देख रहा है इस चुनाव में प्रियंका गांधी और राहूल कांधी ने जिस तरह से अमेठी में चुनावी चक्रविहू की रचना की राइबरिली में जिस तरह से दाउं खेला उसने अच्छे अच्छों को सोचने पर मजबूर कर दिया और दोनों भाई बेहन की जोड़ी ने ना सिर्फ अमेठी में वापसी की बलकि सोनिया गांधी की पृतिश्था को वक्भू भी बरकरार रखा प्रियंका की दो दो घंटे सोकर जो मेरी बेहन ने राइबरिली में चुनाव में काम किया उसके लिए मैं दिल से धन्यवाद करता हूँ प्रियंका का और आप सब का एक और एक और आइडिया है मेरे पास वो मैं आपको बाद में बताऊंगा उत्तर प्रदेश के बेहतर चुनावी परिणाम के लिए राहुल गांधी बार बार प्रियंका गांधी को श्रे दे रहे हैं और राइबरेली की धरती से प्यम मोदी पर सीधा हमला बोल रहे हैं राहूल कान्धी ने कहा अगर मेरी बेहन प्रीयंक वारानसी से चुनाव लड़ती तो मोधी ठाई लाख बोटों से हार जाते और सिर्फ अयोदिया में नहीं बाईयों और बेहनों सिर्फ अयोदिया में नहीं वारा नसी में जान बचा के निकले हैं प्रधान मंत्री और मैं आपको कहता हूँ और बहन से कह रहा हूँ अगर ये लड़ जाती वारा नसी में अगर यह लड़ गई होती तो आज हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री दो तीन लाक वोटों से वारा नसी का चुनाव हार जाती है चुनावी परिनाम के बार राहूल गांधी और प्रियंका गांधी का ये पहला राइबरेली दोरा था इस दोरान उन्होंने कार्यकरताओं से अहवान किया कि वो इसी तरह लड़ाई लड़ते रहें और देश की राजनीती के जो प्रमुक मुद्दे हैं उन्हें उठाते रहें लेकिर इस दोरे के बीच सबसे बड़ा सवाल यही है आखिर राहूल गांधी वाइनाड और राइबरेली में किसे चुनेंगे क्योंकि दोनों लोग सभा सीट पर उनको जबरदस्त जीत मिली है ऐसे में राइबरेली के आसार ज्यादा है योकि राइबरेली 2004 से सोनिया गांधी की संसद्ये सीट रही सोनिया के राज्य सभा जाने की वज़े से सीट खाली हुई सोनिया गांधी के कहने पर राहूल ने राइबरेली को चुना राहुल कांधी राइबरेली सीट अपने पास बरकरार रखेंगे वाइनाड से प्रियंका या लोकल नेता को मौका संभाव वहीं दूसरी तरफ यूपी कॉंग्रेस की पॉलिटिकल अफेर्स कमेटी की बैठक में प्रस्ताव पास किया गया है कि राहुल कांधी को राइबरेली सीट से ही अपनी सदस्यता बरकरार रखनी चाहिए यानि राहुल कांधी राइबरेली तो प्रियंका गांधी वाइराड में मोर्चा संभाल सकती है और अब एक नज़र डालते हैं क्राइम की दस बड़ी खबरों पर पुशांबी में एसोजी और बदमाशों के बीच मुटबेड कोई बदमाश के पैर में गोली लगी बदमाश पर दरच है कई अफराधिक मादले गाजियबाद में सर्राफा कारुबारी से लूट की वारदात माइक सवार बदमाशों ने दो किलो चांदी सोना और कैश लूट कर अंजाम लिया बलिया पुलिया पुलिस ने अधेर की हत्या का खुलासा किया पत्नी ही निकली हत्यानद पुलिस ने आरूपी पत्नी और हत्या में शामिल दो बदमाशों को गिरफ्तार किया हर्दोई के विलग्राब में बच्चे के अफ़ण का पुलिस ने खुलासा किया दो आरूपियों को किया गिरफ्तार वारदात में इस्तेमाल कार बराब ललिटपुर में पुलिस और बदमाशों के बीच मुदबेड पुलिस ने दो बदमाशों को गिरफतार किया लूग की वारदात में फरार चल रहे थे ग्रेटर नोडर में अवैद कब्जा के खिलाफ बुल्डोजर अक्शन अथारिटी ने 124 करोग की जमीन को कब्जा मुख्त कराया बुलंद शहर पुलिस की फरजी SOG टीम से मुठबेड पुलिस ने फरजी SOG टीम के तीम सविसे को गिरफतार किया दो तमंच और कार्थूस बरावत रामपुर पुलिस और गोतसकरों के बीच मुठबेड हुई पुलिस की जवाबी कारवाई में गायल शातिर गोतसकर पहीम गिरफतार तमंचा कार्थूस और बाइक बरामित बाइदा में पती पतनी के बीच मामुली विवाद में मारपीट नाराज पती ने पतनी पर कुलहाडी से हमला किया महिला को गंभीर हालत में अस्पताल में भरती कराया गया हापडवी जीसीबी से टोल प्लाजा पर तोड़ फोर के आरूपी को पुलिस ने गिरफतार किया जीसीबी ड्राइवर पर कई लोगों को चलने का प्रयास करने का आरोप पुलिस की चीम पर पी जीसीबी चलाने की पोशश